वेलकम है आप सभी का मेरे YouTube channel AC repair tips में। आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया ट्रिक देने वाला हूँ इस छोटी सी वीडियो में, जो कि प्रॉब्लम मेरे सामने खुद आई थी और मैंने उसे कैसे सॉल्व किया। ये जो आप देख रहे हैं ये डेढ़ टन का एक स्प्लिट एसी का आउटडोर है। जब मैं इसके पास आया तो कंप्रेसर काफ़ी ज़्यादा हिट होकर ट्रिप हो गया था और इसका CONDENSOR FAN भी बंद था। तो मैंने जो है इसको कंप्रेसर ठंडा करके इसको ऑन किया और फिर जब मैंने चेक किया तो मैंने देखा कि इसका जो CONDENSOR FAN है वो अपोजिट डायरेक्शन में घूम रहा है, जो रोटेशन दिया रहता है उसके अपोजिट में घूम रहा है। अक्सर ये प्रॉब्लम आने पे हम जो है मोटर की वाइंडिंग को रिपेयर कराने दे देते हैं, लेकिन मैंने सबसे पहले सारी वायरिंग चेक किया। वायरिंग चेक करने के बाद जो है इसकी मोटर चेक की कि मोटर की वाइंडिंग तो नहीं ख़राब है, सारी चीज़ें बराबर थी। लेकिन जब मैंने इसका एक आखिरी जो सॉल्यूशन निकाला वो जो था वो मैंने कैपेसिटर इसका चेक किया। कैपेसिटर वैसे तो बराबर दिखा रहा था लेकिन वो इंटरनल शॉर्ट हो गया था, जिसकी वजह से रनिंग स्टार्टिंग बन गया था, स्टार्टिंग रनिंग, और उसकी वजह से हमारा जो CONDENSOR FAN था वो अपोजिट डायरेक्शन में घूमना चालू हो गया था। तो मैंने जैसे ही ये कैपेसिटर चेंज किया तो कैपेसिटर चेंज करते से फ़ैन का डायरेक्शन ऑटोमेटिक सीधा हो गया। मैंने वायरिंग वैसी ही रहने दी, सिर्फ कैपेसिटर चेंज किया और हमारा जो एसी है आउटडोर वो प्रॉपर वर्क करने लगा, कूलिंग भी प्रॉपर देने लगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो हमारे वीडियो लिस्ट में जाके और भी वीडियो देखें। इसी तरह की नई नई वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।
ऊपर आई बटन पर और हम वीडियो के एंड में आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएगी जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ वो जाके ज़रूर देखें।